भारत इस बार Commonwealth Games में अपना सबसे मजबूत महिला दल भेज रहा है। इसमें PV Sindhu, Mirabai Chanu, Nikhat Zareen जैसी मेडल की प्रबल दावेदार खिलाड़ी शामिल है। लेकिन एक समय ऐसा भी था जब महिला खिलाड़ियों को Commonwealth Games जैसे इवेंट्स में भेजने का भी नहीं सोचा जाता था। ऐसे ही दिनों में शामिल है साल 1978 के Commonwealth Games में भारत की ओर से मात्र 2 महिला खिलाड़ियों ने ही हिस्सा लिया था। और मजे की बात यह है कि इन्हीं 2 बैडमिंटन प्लेयर्स ने इतिहास रच दिया था। अमी घिया और Kanwal Thakar Singh ने यहाँ अपने प्रदर्शन से आने वाले प्लेयर्स के लिए रास्ते खोल दिए। अमूमन 1978 की Commonwealth Games को प्रकाश पादुकोण के बैडमिंटन सिंगल्स में मिले गोल्ड मेडल के लिए जाना जाता है। लेकिन आज हम आपको घिया और ठाकर की उस ऐतिहासिक जीत के बारे में बताएंगे जिसने महिला खिलाड़ियों को आत्मविश्वास से भर दिया। घिया और ठाकर ने 1978 में एडमिंटन, कनाडा में आयोजित Commonwealth Games में बैडमिंटन के विमेंस डबल इवेंट में हिस्सा लिया था। किसी ने भी उनके पहले राउंड से आगे जाने के बारे में सोचा भी नहीं था, लेकिन अपनी शानदार जुगलबंदी के दम पर इन दोनों ने सेमीफाइनल में जगह बना ली। यहाँ इनका सामना चैंपियन जोड़ी नोरा पेरी और एन स्टेट से हुआ। एक और घिया अपनी टेक्निक के लिए चर्चित थी, वहीं ठाकर एक एग्रेसिव खिलाड़ी मानी जाती थी और इस जोड़ी ने अपने सामने पड़ने वाली हर जोड़ी को कड़ी टक्कर दी। हालांकि सेमीफाइनल मुकाबले में भारतीय जोड़ी को हार मिली और उन्हें ब्रॉन्ज मेडल मैच के लिए इंग्लैंड की डबल स्पेशलिस्ट जेन वेबस्टर और बारबरा सतन का सामना करना पड़ा। ब्रॉन्ज मेडल मुकाबले में भारतीय जोड़ी को अंडरडॉग माना जा रहा था। दोनों ही भारतीय खिलाड़ी डोमेस्टिक सर्किट में सामान्यतः अलग अलग पार्टनर्स के साथ खेलती थी, लेकिन कोचिंग स्टाफ ने इन दोनों खिलाड़ियों को पार्टनर बनाना बेहतर समझा क्योंकि दोनों ही सिंगल्स की अच्छी खिलाड़ी मानी जाती थी। इस पर स्कॉल को दिए इंटरव्यू में ठाकर ने कहा, हम वहां बिना किसी अपेक्षा के गए थे, मगर हम दोनों ही जब कोर्ट पे उतरते थे तो अपना बेस्ट देते थे। हालांकि मैंने और अमी ने एक साथ ज्यादा नहीं खेला था, मगर हम अच्छे दोस्त थे और खेल के दौरान अच्छी पार्टनरशिप कर लेते थे। मगर सभी को अचंभित करते हुए इस जोड़ी ने ब्रॉन्ज मेडल मुकाबला जीतकर मेडल हासिल कर लिया। खास बात ये रही कि ये इन दोनों ही भारतीय शटलर्स का पहला इंटरनेशनल टूर्नामेंट था। इसी के साथ अमी घिया और Kanwal Thakar Singh Commonwealth Games में मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला जोड़ी बन गई। घिया ने एक मीडिया इंटरेक्शन में इस ऐतिहासिक जीत पर अपनी यादें साझा करते हुए बताया, ये मेडल हमारे लिए बहुत खास था क्योंकि हमें बहुत मुश्किल से ही इंटरनेशनल इवेंट्स में खेलने का मौका मिलता था, इसलिए पुरुष खिलाड़ियों की तुलना में हमें एक्सपोजर कम ही मिलता था। हालांकि एडमिंटन में हुए Commonwealth Games से पहले मुझे कुछ इंटरनेशनल इवेंट्स में खेलने का मौका मिला जिससे मुझे मदद मिली थी। बता दें कि ये मात्र दूसरी बार था जब कॉमनवेल्थ खेलों के भारतीय दल में महिला खिलाड़ियों को शामिल किया गया था। पहली बार साल 1958 में वेल्स में आयोजित Commonwealth Games में स्टेफनी डिसूजा और एलिजाबेथ डेवनपोर्ट ने ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में भारत की तरफ से हिस्सा लिया था। जानने की बात है कि स्टेफनी डिसूजा पहली भारतीय महिला हैं जिन्हें अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया गया था।
Kanwal Thakar Singh ने इस पर स्क्रॉल को दिए इंटरव्यू में बताया था, पूरे दल में 40 पुरुष खिलाड़ियों के बीच सिर्फ हम दो महिला खिलाड़ी शामिल थी। एशियन गेम्स में कई महिला एथलीट्स हिस्सा लेती थी, पर Commonwealth Games में केवल हम दोनों को ही भेजा गया था। 1978 के Commonwealth Games में भारत ने कुल 15 मेडल्स जीते थे। इनमें 5 गोल्ड, 4 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज मेडल शामिल थे। लेकिन इन सब में अमी घिया और कंवल ठाकर सिंह द्वारा जीता गया ब्रॉन्ज मेडल सबसे खास रहा, क्योंकि इस मेडल ने तमाम महिला एथलीट्स को प्रोत्साहित किया कि वो बड़े स्तर पर न सिर्फ देश को रिप्रेजेंट कर सकती हैं, बल्कि मेडल जीतकर देश का नाम भी रोशन कर सकती हैं। अमी घिया ने साल 1977 में इंडिया की सबसे युवा कप्तान के रूप में उबर कप में भी हिस्सा लिया था। साथ ही घिया 7 बार नेशनल सिंगल चैंपियन भी रही थी। इसके अलावा उनके नाम 12 डबल्स और 4 मिक्स्ड डबल्स के मेडल भी शामिल है। घिया ग्रैंड प्री सर्किट में टॉप 10 शटलर्स में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला भी बनी। 1976 में अमी घिया को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया गया। कंवल ठाकर सिंह की बात करें तो उन्होंने 1982 के एशियन गेम्स में टीम और मिक्स्ड डबल्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता। इसके बाद वो Chandigarh badminton player welfare association की संरक्षक नियुक्त की गई। इन्हें 1978 में अर्जुन अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है निहारिका ने, इस वीडियो को शूट किया है पंकज ने और मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Lallantop Sports. शुक्रिया।